Hello everyone, welcome to myupsc. Daily basis पे जो भी करंट अफेयर के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं, MCQs हैं, वो आपको यहाँ करवाए जा रहे हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, हमें भी सपोर्ट रहेगा। और आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, अगर आपके सिलेबस में करंट अफेयर है तो ये आपके लिए 100% यूजफुल है। Let's begin. आपको अगर ये यूजफुल लगता है तो आप लाइक ज़रूर किया कीजिए। Exercise Garuda is a bilateral air force exercise between India and which of the following country. देखिए ये क्वेश्चन है गरुड़ा एक्सरसाइज। गरुड़ा एक्सरसाइज है, ये एक बायलैटरल एयरफोर्स एक्सरसाइज है। क्वेश्चन पूछा है कि ये इंडिया और किस दूसरे देश के बीच में बायलैटरल एक्सरसाइज है एयरफोर्स का। अभी रिसेंटली है, ये चल रहा है। इसका देखिए गरुड़ा एक्सरसाइज है, ये शुरू हुआ था 2003 में। इसका पहला एडिशन है ये 2003 में शुरू हुआ था। अभी इसका जो चल रहा है गरुड़ा एक्सरसाइज का, वो चल रहा है जो एयरफोर्स स्टेशन है। जैसा कि ये एयरफोर्स की स्ट्राइक है, एयरफोर्स की एक्सरसाइज है, तो इसका अभी जो चल रहा है वो चल रहा है एयरफोर्स स्टेशन जोधपुर में। जोधपुर है, ये पाकिस्तान बॉर्डर पे है, डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में, यहाँ पे चल रहा है। इसका जो है करेक्ट आंसर होगा वो फ्रांस है। इंडिया और जो इंडियन एयरफोर्स IAF और इसके इन, इनके साथ में है जो French air and space force, French air and space force, ये पार्टिसिपेट कर रहे हैं इसमें। और इस एक्सरसाइज, बायलैटरल एक्सरसाइज का नाम है गरुड़ा 7। ये ध्यान रखना आपको, गरुड़ा 7, क्योंकि ये इसका सातवां एडिशन है। Research innovation initiative gathering seen in news is associated with. Research innovation initiative gathering ये अभी चर्चा में क्यों है? देखिए अभी जो G20 है उसका प्रेसिडेंसी, उसका अध्यक्ष कौन है? इंडोनेशिया। अब 1 दिसंबर, जो फर्स्ट दिसंबर है 2022 से इसका अध्यक्ष कौन हो जाएगा? जी ट्वेंटी का इसकी अध्यक्षता इंडिया के पास आ जाएगी, भारत के पास। तो जिसके पास भी इसका प्रेसिडेंसी आता है तो उनको बताना पड़ता पड़ता है, हाईलाइट बतानी पड़ती है। जहां अभी जैसे इंडोनेशिया में चल रहा है तो वहाँ पे इंडोनेशिया में होगा ये अभी, तो यहाँ पे बताना पड़ेगा कि भाई आपका क्या विजन क्या है जब आपके पास ये प्रेसिडेंसी जाएगी। तो आप हाईलाइट में बताते हैं क्या मटेरियल है आपके पास पिछले अगले एक साल में, आप क्या क्या विजन है आपके पास। तो इंडिया ने ये बताया है sustainable energy, scientific challenge and opportunities, sustainable blue economy का अचीव करना, बायोडाइवर्सिटी और इकोनॉमी भी एक मेजर थीम है, रिसर्च इनोवेशन इनोवेटिव गैदरिंग, ये थीम और टॉपिक है इंडिया का, जो इंडिया अगले साल जी ट्वेंटी की अध्यक्षता रहेगी इंडिया के पास। थीम ये है रिसर्च इनोवेशन इनिशिएटिव गैदरिंग। इसका करेक्ट आंसर आएगा जी ट्वेंटी से। Great Indian bustard is the state bird of. देखिए ये चर्चा में इसीलिए है कि अभी तीन से चार, तीन से चार है जो ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हैं, ये देखी गई है कहाँ पे, जो डेजर्ट है। डेजर्ट कौन सा, जो पाकिस्तान का डेजर्ट है चोलिस्तान, ये चोलिस्तान डेजर्ट है पाकिस्तान का, वहाँ पे देखी गई है, जबकि ये वहाँ पे नहीं पाई जाती है। ये जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हैं ये सिर्फ इंडियन डेजर्ट में पाई जाती है, जो India, India desert national park है स्पेशली वहाँ पे। और ये कहाँ पे है, राजस्थान में, तो इसलिए ये चर्चा में है। ये स्टेट बर्ड भी है राजस्थान का, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। इसके बारे में है, देखिए 95% जो जी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है पूरे वर्ल्ड का जितना पॉपुलेशन है उसका 95% सिर्फ राजस्थान में है। अभी 150 है इसकी पॉपुलेशन राजस्थान में। और इसका जो देखिए पाकिस्तान में है ये, इसका प्रोटेक्शन नहीं है, ये अभी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में आईयूसीएन की में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। वहाँ यहाँ पे जो पाकिस्तान है इसमें इसका कोई भी प्रोटेक्शन नहीं है, लेकिन इंडिया में ये प्रोटेक्टेड है under the wild life protection act. ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। और इनका जो कैप्टिव ब्रीडिंग है, ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कई बार किसी एग्जाम में कि ये कैप्टिव ब्रीडिंग कहाँ पे है इनका, तो ये जो wild life institute of India है वहाँ पे है। Wild life institute of India कहाँ है, देहरादून में।
United Nations Global Compact is associated with, United Nations Global Compact is associated with, देखिए ये जो एसोसिएट है, ये ग्लोबल कॉम्पैक्ट ये टर्म है, ये बिजनेस से एसोसिएटेड है, टू अडॉप्ट, एनकरेज कर, करना बिजनेसेस को to adopt sustainable and socially responsible policies. ये टर्म है जो चर्चा में रहती है ग्लोबल कॉम्पैक्ट यूनाइटेड नेशन का। एक्चुअली ये प्रिंसिपल बेस्ड फ्रेमवर्क है जिसमें बिजनेस है और उसके कुछ प्रिंसिपल्स हैं, लगभग टेन राइट्स हैं इसमें। ये जो प्रिंसिपल है इसमें दस अधिकार हैं, उनमें ह्यूमन राइट है, लेबर है, एनवायरनमेंट है, एंटी करप्शन है, ये ये इस तरीके के हैं। आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। With respect to Gilgit Baltistan region consider the following statements. देखिए पहले क्या था, एक ब्रह्मोस चला गया उधर, उसके बाद में है जो प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी चली गई, उसके बाद में है जो ये मैच भी हार गए, अब तो ये जिम्बाब्वे से भी हार गए। अब रही सही जो इनकी कमी थी और भी, ये अभी डिफेंस मिनिस्टर ने पूरी कर दी। इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर जो है उन्होंने स्टेटमेंट दिया है कि हम गिलगित बाल्टिस्तान को लेंगे। अब पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रहा है जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसमें, और हम वो एरिया वापस लेंगे। तो ये क्या है, इनके प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है अब, और ये प्रॉब्लम इसलिए बढ़ रही है, देखिए इसकी वजह होती है जब यूनाइटेड जो स्टेट अमेरिका है यूएसए, वो जब अफ़गानिस्तान छोड़ रहा था उस टाइम पे इंडिया को पता लग गया था कि अभी अफ़गानिस्तान छोड़ रहा है तो वापस ही वही तालिबानी आएंगे, इसलिए इंडिया ने उसको देखते इतना जल्दी अचानक ये 370 रिमूव कर लिया था। अदरवाइज हो सकता है कि इसमें थोड़ा सा टाइम और लग जाता, करते तो ज़रूरी इनको करना था, लेकिन इनको पता था कि अब ये यहाँ पे, इसलिए इन्होंने ये जल्दी कर लिया। दूसरा, अभी अमेरिका क्या कर रहा है कि इसने जो इनके एफ सिक्सटीन है या जो एफ सेवनटीन है, कुछ एफ सिक्सटीन है शायद, ये जो फाइटर प्लेन है इनको अपग्रेड करना, इनका मेंटेनेंस वगैरह का और कुछ फंड इशू किया है, तो ये सपोर्ट कर रहा है उसको इंडिया पे प्रेशर के लिए। तो हो सकता है कि अब ये ये इस तरीके की प्रेशर से है जो ये पीओके भी इनके हाथ से चला जाए, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, अभी पाकिस्तान की हालत बहुत ख़राब है। करेक्ट पूछा है तो देखिए गिलगित बाल्टिस्तान रीजन का ये it was part of former princely state of Jammu and Kashmir, ये बिल्कुल सही है। गिलगित बाल्टिस्तान जो रीजन है ये पहले जो प्रिंसली स्टेट हुआ करता था ब्रिटिशर्स के टाइम पे जम्मू एंड कश्मीर, उसका हिस्सा है। It is a region where the world's mightiest three mountain ranges Himalayas, Zanskar and Hindu Kush meet. ये स्टेटमेंट है, ये सही नहीं है।
ये स्टेटमेंट सही नहीं है। The river Gilgit and river Sutlej confluence in this region, ये स्टेटमेंट भी सही नहीं है। अब ये स्टेटमेंट सही क्यों नहीं है उसका हम चर्चा करते हैं अभी। देखिए जो गिलगित बाल्टिस्तान रीजन है ये इंडिया का सबसे नदर्न मोस्ट टेरिटरी है और, और ये अभी यहाँ एडमिनिस्ट्रेशन पाकिस्तान का है। गिलगित बाल्टिस्तान रीजन है ये जो चाइना का है, यहाँ से लैंड रूट शुरू होता है और ये ऑटोनोमस रीजन है, कौन सा? सिंजियांग, इससे मीट करता है। गिलगित बाल्टिस्तान के वेस्ट में अफगानिस्तान है। देखिए हम इसको मैप में ही समझ लेते हैं, आप इसको मैप में समझिए। ये है गिलगित बाल्टिस्तान, ये जो एरिया है ये चाइना को दिया था पाकिस्तान ने। ये अक्साई चिन्ह है, यहाँ पे लद्दाख है, ये जम्मू एंड कश्मीर है जो, और ये पीओके है, और इधर आ जो अफगानिस्तान है। ये इसका मैप है गिलगित बाल्टिस्तान का, और ये लाइन ऑफ कंट्रोल है। अभी इसको और थोड़ा समझते हैं क्वेश्चन के प्रोस्पेक्टिव से। इसमें जो मीट कर रही है कौन कौन सी माउंटेन रेंजेज हैं? काराकोरम, हिमालयाज एंड हिंदुकुश। जबकि ऑप्शन में क्या दे रखा था हमें? जास्कर, इसलिए स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट था। उसमें दे रखा था काराकोरम, हिंदुकुश और जास्कर। हिमालय, जास्कर और हिंदुकुश तीन दे रखा था, इसमें काराकोरम है, जास्कर नहीं है। दूसरा उसमें दे रखा था कि ये रिवर जो गिलगिट है और रिवर सतलज है ये मिलती है, जबकि देखिए यहाँ पे रिवर गिलगित ये रिवर है और ये है रिवर इंडस, सिंधु नदी, ये मिलती है यहाँ पे। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ लिया जाता है रेलवे, बैंकिंग या जो भी आपकी स्टेट पीएससी में पूछ, पूछ लिया जाता है कई बार कि इस पॉइंट का क्या नाम है। ये जो स्मॉल टाउन है एक तरीके से, यहाँ कस्बा है स्मॉल टाउन, और ये गिलगित बाल्टिस्तान रीजन ही है जो आप देख रहे हैं इसमें। और यहाँ वर्ल्ड की तीन फेमस माउंटेन रेंज मिलती है, काराकोरम, हिमालय और हिंदुकुश। इसके अलावा इंडस और जो रिवर गिलगित है ये इनका भी मीटिंग पॉइंट है, और इस जगह का नाम है जगलोट। ये आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, जगलोट ये एक छोटा कस्बा है जहाँ ये मिलते हैं।
तो होपफुली ये आपके क्लियर हो गया होगा अच्छे से क्वेश्चन। इसका ये मैप भी देख लीजिए, जो इसके नीचे है पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है, जो ए इसका करेक्ट आंसर है। पूछ लिया जाता है एग्जाम में कई बार इस तरीके के क्वेश्चन आपके, तो आपको ध्यान में होने चाहिए। Dragonfly the recent project of NASA which was launch to explore which planet. देखिए क्वेश्चन पूछा जाएगा किसी एग्जाम में कि जो नासा ड्रैगन फ्लाई है ये किसका प्रोजेक्ट है, ये पूछा जा सकता है। ये नासा का प्रोजेक्ट है, यह किस प्लेनेट के लिए है, ये सैटर्न के लिए है जो नासा लॉन्च कर रहा है। और ये सैटर्न का जो मून है टाइटन, उसके लिए है, और ये 2034 तक है, ये लगभग 12-13 साल रहेगा। SIMBEX is a maritime bilateral exercise held between India and which country. देखिए सिम्बेक्स जो है ये बायलैटरल एक्सरसाइज है, ये अभी जो हो रहा है इसका ट्वेंटी नाइन्थ एडिशन हो रहा है। ये जब शुरू हुआ था ये सिम्बेक्स एक्सरसाइज, इसको पहले जाना जाता था एक्सरसाइज लॉयन किंग के नाम से, एक्सरसाइज लॉयन किंग ये नाम था पहले इसका, अभी इसका नाम हो गया सिम्बैक्स। अभी जो हो रहा है इसका ट्वेंटी नाइन्थ एडिशन हो रहा है। और ये कब शुरू हुआ था, जब एक्सरसाइज लॉयन किंग था इसका नाम, ये 1994 में शुरू हुआ था। अभी जो इसका दो फेस हैं, एक फेस होगा इसका विशाखापट्टनम में, जो हार्बर फेस है वो विशाखापट्टनम में होगा, और जो सी फेस है वो बे ऑफ बंगाल में होगा। इसका करेक्ट आंसर आएगा Singapore. Match the following. Emission gap report 2022 United Nations Environment Programme. ये जो करेक्ट पूछा है क्वेश्चन में तो ये स्टेटमेंट सही है, ये मैच सही है। Global gender gap index 2022 United Nations Development Programme. देखिए जो जेंडर इनइक्वलिटी इंडेक्स है या कहें या ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है, नहीं, जो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है ये यूनाइटेड नेशंस का जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है वो रिलीज करता है, जो जेंडर इनइक्वलिटी है वो करता है, जबकि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है ये डब्ल्यू ई एफ करता है। ये कई बार करवाया हुआ है question. Global gender gap index World Economic Forum, World Economic Forum ये रिलीज करता है, जबकि जो यूनाइटेड नेशन का डेवलपमेंट प्रोग्राम है ये क्या जारी करता है? Gender inequality, gender inequality index. ये ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक 2022 इंटर ये आईईए करता है, ये सही है। जो एनर्जी आउटलुक है 2022 ये रिलीज किया है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने। सो फर्स्ट और थर्ड इसका करेक्ट आंसर है B. Which institution release the employment outlook of India report? देखिए ये employment outlook of India report है, ये अभी चर्चा में इसीलिए है क्योंकि जो एम्प्लॉयमेंट आउटलुक आई है ये एक तो मिनिस्ट्री ऑफ जो स्टेटिक और प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन है वो रिलीज़ करता है इसको। दूसरा इसमें जो डेटा आए हैं 2017 से और 2022 के आए हैं, सितंबर 2017 से और अगस्त 2022 तक के डेटा रिलीज़ किए हैं। इसमें बताया है कि जो ईपीएफ है, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड, या जो स्टेट इंश्योरेंस फंड है, एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस, ये दोनों इसमें जो, और इसके साथ साथ नेशनल पेंशन स्कीम, इन तीनों को मिला के और जो नए सब्सक्राइबर जुड़े हैं इसमें वो हैं लगभग 5.8 करोड़, लगभग 6 करोड़ के 5.8 करोड़ है जो ये नए जुड़े हैं सब्सक्राइबर। अब इसका मतलब क्या है, जब एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में जुड़े हैं, एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस स्कीम में जुड़े हैं या नेशनल पेंशन स्कीम में जुड़े हैं, it means in लोगों को कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इन्होंने अपना रोज़गार शुरू किया है या इनको कहीं कोई काम मिला है, इसलिए जुड़े हैं। तो एक तरीके से ये इनडायरेक्ट वे में एम्प्लॉयमेंट समझा जा रहा है, रोज़गार। ये कौन जारी करता है? ये एनएसओ जारी करता है। बी इसका करेक्ट आंसर है। Which is the busiest airport in the world? अभी October 2022 के अकॉर्डिंग सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट वर्ल्ड में कौन सा है as per aviation analytics company? ये जो इसका ऑफिशियल है airline guide, official airline guide, इसके अकॉर्डिंग जो एविएशन एनालाइस्ट एनालिटिक कंपनी है ओएजी, इसने बताया कि अक्टूबर 2022 में के अकॉर्डिंग सबसे बिजी एयरपोर्ट कौन सा है। यह है Atlanta international airport, Hartsfield Jackson Atlanta air international airport. दूसरे नंबर पे कौन सा है? दूसरे नंबर पे जो एयरपोर्ट है वो है दुबई, और तीसरे नंबर पे जो है वो टोक्यो है। और इंडिया की बात देखें तो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये दसवें नंबर पे है। ये इसका करेक्ट आंसर है। आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, आप लाइक कीजिए, और कोई क्वेरी है कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। All the very best, good luck, thank you very much.